Madhya Pradesh में अब भले ही Shivraj Singh Chouhan मुख्यमंत्री ना हो, लेकिन रुतबा अब भी सीएम के जैसा ही है, जो सीधे सीधे मोदी और शाह को चुनौती दे रहा है। इसी कड़ी में शिवराज ने हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस को पत्र लिखकर बड़ी मांग कर दी है। शिवराज के पत्र में क्या है सियासी मायने, देखिए इस रिपोर्ट में।
Madhya Pradesh में भले ही चुनाव मोदी के चेहरे पर लड़ा गया हो, लेकिन एमपी में हारी हुई बाजी को जीतने में सबसे अहम भूमिका अगर किसी की है तो वो है पूर्व मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan, जिन्हें बीजेपी नेतृत्व ने साइडलाइन कर दिया है। लेकिन मामा के नाम से चर्चित Shivraj Singh Chouhan आज भी Madhya Pradesh में काफी सक्रिय हैं। उनकी ये सक्रियता सीएम मोहन यादव के लिए बड़ी चुनौती पेश कर रही है। Shivraj Singh Chouhan ने हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस को एक खत लिखा है। इस खत में उन्होंने बड़ी मांग की है। इस खत से समझा जा रहा है कि वो Madhya Pradesh की राजनीति में अप्रासंगिक नहीं हो रहे हैं, बल्कि तमाम मुद्दों पर उनकी सक्रियता सरकार से ज्यादा है। तो पहले वो ट्वीट देख लेते हैं जो उन्होंने खत के साथ किया है। उन्होंने लिखा है, समाचार पत्रों के माध्यम से एक प्रकरण मेरे संज्ञान में आया है कि निजी विश्वविद्यालय के कुलपति जी की जान बचाने के पवित्र उद्देश्य से किए गए अपराध हेतु छात्रों पर प्रकरण दर्ज किया गया है। मैंने माननीय उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश महोदय को इस संबंध में पत्र लिखकर छात्रों को क्षमा करने तथा प्रकरण वापस लेने का निवेदन किया है। मुझे विश्वास है कि माननीय उच्च न्यायालय छात्रों के भविष्य को ध्यान में रखकर मानवीय मूल्यों के आधार पर छात्रों को क्षमा प्रदान करेंगे। एक्स पर किए गए उनके इस पोस्ट में वो खत भी साझा किया गया है जिसकी चर्चा राज्य में खूब हो रही है। इस खत में मामा ने कुछ छात्रों के लिए माफी की मांग की है। अब देखना यह होगा कि शिवराज के खत पर हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस क्या फैसला लेते हैं। Shivraj Singh Chouhan इस वक्त सीएम न होते हुए भी खुद को सीएम ही समझ रहे हैं और राज्य के हर मुद्दे पर उनका दखल भी बना हुआ है। अब देखना होगा कि सीएम मोहन यादव और बीजेपी आलाकमान शिवराज की इस सक्रियता को कैसे रोक पाते हैं या फिर शिवराज एमपी में कुछ बड़ा करने की फिराक में हैं। DB Live की रिपोर्ट।